आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार का सेवा करने का मौका भी लेगा देखिए हमारे इस खास रिपोर्ट में सरकार ने सेना में भरती का नया सस्टम लागू किया है इसके तहट चार साल के लिए सेना में लिया जाएगा उसके बाद 19-25 फीसदी सैनिकों कफिर से रिव्यू करके आगे सेना में बनाए रखने पर विचार होगा इस योजना को अगनीपत का नाम दिया गया है बुद्धवार को थल सेना के नौन युक्त वाइस चीफ लेटिनेंट जनरल बियेस राजू ने कहा कि अगनीपत योजना के तहट धीरे धीरे भरतियां की जाएगी पहले साल में 40,000 सैनिकों की भरतियां होंगी अगले 90 दिनों में पहली भरती रैली का आयोजन किया जाएगा अब से करीब 180 दिन के अंदर नए सैनिक 6 महीने की ट्रेनिंग के लिए तयार हो सकेंगे करीब एक साल में अगनीवीरों का पहला बैच बैटालियन में शामी हो सकेंगे साथ ही थल सेना के उप्रमुक राजु ने बताया कि इस योजना की खासियत यह है किस से सेना को जादा नौजवान सैनिक मिल सकेंगे जो जादा सेहत मंद और तकनीक के मामले में भी आगे रहेंगे अभी सेना में सैनिकों की ओसत आयू 32 से 33 साल है अगनीपर्थ योजना के तहत 8 से 10 साल के अंदर इसे खटा कर 26 साल के करीब किया जा सकेगा इससे सेना पहले से जादा फिट रहेगी इससे सेना कठी विलाकों में जादा चुनौती पूड हालत में काम करने में सक्षम रहेगी इसके अलावा सेना पहले से कहीं अधिक टेक्ट से भी यानि की तकनीकी तौर पर सक्षम रहेगी युवाओं में देश प्रेम और एक्ता को बढ़ावा देने के लिए भारस सरकार द्वारा उठाये गए इस कदम से युवाओं को जवानी की शहादत और देश के लिए उनकी लगन को समझने का मौका मिलेगा हमारे स्खास रिपोर्ट में इतना ही देश दुनिया के और ताज और तरीन ख़बरों के लिए देखते रहे हैं आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार